नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आयर वेदेक नहीं दिशा बड़े से छायदार बरगद के पेड़ को को नहीं जानता आपने इसमें लगने वाले छोटे छोटे फूल भी देखे होंगे और बच्पन में इसकी लताओ पर खुब जूले भी जूले होंगे लेकिन आज तक इसका इस्तमाल कभी नहीं किया होगा जैसे घर में नीब आम और गुलाब का करती हैं ऐसे में आप बच्पन में भी कभी नहीं सोचा होगा कि बरगद का पेड़ हमारे लिए इतना फाइदेमंद हो सकता है आज हम आपको कुछ गुण बताएंगे बरगद के जो अपना करता है इसका इस्तमाल करने से विरिया का पतलापन सिगर पतन सोपंदों से कमजोरी और विरिया समद्देते अन्य विकारों की समस्या दूर हो जाती है यह हमारे लिए काफी गुणकारी साबित होता है पोरोशक्ति बढ़ाए बरगद का सबसे ज्यादा उपयोग पोरोश साइड इफेक्ट नहीं है जबकि कई दवायों का साइड इफेक्ट होता है जो हमारे श्रीर के लिए हानिकारख हो सकती है इसलिए पोरोशक्ति बढ़ाने के लिए ब्रगद एक है बहुत ही मैत्पूर्ण पोदा है पिछले कई सालों में पुरसों में मोबल्टी की समस्या देखने को आई है इस समस्या में पुरसों का विर्य में इलाओ के शिरिर में ज़्यादा दिन तक नहीं रहे पाता जिसे में इलाओ को गरब दारन करने में काफी समस्या होती है साथ ही इसका कारने कई बार पुरसों को सिगर पतन की समस्या भी हो जाती है ऐसे में लोगों क विवह जीवन का आनद नहीं मिल पाता इस समस्या का इलाज लोग बड़े-बड़े हकीमों से करते हैं लेकिन कोई परिणाम नहीं निकलता जबकि इस समस्या के लिए बर्गत का पेड़ बहुत ही कारगर उपाई है इसका इस्तमाल बहुत ही सस्ता और चमतकारी प्रणाम दे करने के लिए इसका इस्तमाल किया जा सकता है इसलिए अगर आपको सेक्स समंदी कोई भी समस्या है तो आप बर्गत के पेड़ का चूरंड बना लें और इसे सुबह से हमें लें इससे आपको काफी फाइदा मिलेगा तो यह थी दोस्तों आज की जानकारी इसी तरह की आन् कर दाएल